Hello friends, welcome to our channel mathswallah surajmahto। और आज हम लोग आपके लिए lens का फिफ्थ लेक्चर लेकर आए हैं। और आज हम लोग पढ़ेंगे रे डायग्राम के बारे में। तो रे डायग्राम के बारे में हम लोग पढ़े, उससे पहले जो कुछ बेसिक्स है, जो कि रूल्स है रे डायग्राम के बारे में, वो हम लोग पढ़ लेते हैं। तो रे डायग्राम के जो रूल होते हैं, टोटल मेनली तीन रूल्स होते हैं, तीन कॉन्वेक्स के लिए और तीन कॉन्केव के लिए। रूल सेम ही है, लेकिन हम लोग अलग-अलग करके पढ़ते हैं। तो सबसे पहला जो हम लोग पढ़ते हैं रूल्स, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का टॉपिक होगा रे डायग्राम। उसमें रे डायग्राम पढ़ने के लिए उससे हम लोग को पहले क्या पढ़ना पड़ेगा, रूल्स ऑफ रे डायग्राम। तो जो रूल्स है, rules for drawing ray diagram. तो रे डायग्राम बनाने के लिए जो भी हम लोग रूल्स यूज करेंगे वो अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहला जो रूल है, if incident ray is parallel to principal axis, parallel to principal axis, then refracted ray, refracted ray will pass through focus. तो मतलब अगर इंसिडेंट रे को, मतलब जहाँ से ऑब्जेक्ट के पास से जो रे इंसिडेंट होगी, अगर वो प्रिंसिपल एक्सिस, जो प्रिंसिपल एक्सिस का एक इमेजिनरी एक्सिस होता है जो कि पोलर सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होता है, तो उस पर मतलब इंसिडेंट करेगी पैरेलली, then तो उसका जो रिफ्रैक्टेड रे होगा वो किससे, फोकस से पास होगा। तो जैसे कि मैं यहाँ पे अगर ड्रॉ करूँ तो ये कुछ इस तरह, सबसे पहले तो मैं lens बना लूँगा यहाँ, ये मैंने CONVEXlens बनाया है और ये होगा हमारा प्रिंसिपल एक्सिस, यहाँ बीच में ऑप्टिकल सेंटर, यहाँ फोकस एफ वन, यहाँ सेंटर ऑफ कर्वेचर सी वन, यहाँ फोकस एफ टू और सेंटर ऑफ कर्वेचर सी टू। मैं बोर्ड पे ऐसे ही ले रहा हूँ, लेकिन आप लोग यहाँ पे टू टू या फिर थ्री सेंटीमीटर का गैप ले सकते हो, तो उससे ये डायग्राम बोर्ड के लिए दिखेगा। तो समय इसका मतलब फर्स्ट रूल हमारा क्या है कि incident ray is parallel to principal axis, then refracted ray will be pass through focus. तो इंसिडेंट रे पैरेलल, तो मतलब अगर इंसिडेंट रे इस तरह से इंसिडेंट हो रहा है यहाँ पे lens पे, तो ये देखिए दोनों लाइन कैसे पैरेलल है। पैरेलल लाइन क्या होते हैं, जो एक दूसरे के मीट नहीं होते, जैसे कि ये पैरेलल लाइन है, तो यहाँ से वो किससे, फोकस से पास होगा। तो यहाँ पे अगर वो इंसिडेंट होता है तो यहाँ जो फोकस है ना वो फोकस से पास होगा। तो हमारा पहला रूल यही, यही है।
तो हम लोगों ने जो हम लोग ने जो ray diagram का फर्स्ट रूल था वो देखा। अभी हम लोग पढ़ेंगे ray diagram के सेकंड रूल के बारे में। तो सेकंड रूल इसका ये है, rule 2, if incident ray, incident ray passes through focus then refracted ray, refracted ray will be parallel to principal axis. तो जब हम लोग इसको रीड करेंगे तो ऐसा हम लोग को देखने में लग रहा है कि जो पिछला केस था उसका मतलब कन्वर्स हम लोग को दिया हुआ है। तो मैं ड्रॉ करूँगा तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझेगा। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे lens बना लूँगा जो कि हमारा CONVEXlens है। फिर यहाँ पे हम लोग बनाएंगे प्रिंसिपल एक्सिस कुछ इस तरह से। और प्रिंसिपल एक्सिस के बाद यहाँ पे ऑप्टिकल सेंटर जो कि सेंटर में रहेगा, यहाँ पे एफ वन मतलब फोकस वन और सी वन मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर वन। आप लोगों ने पिछले लेक्चर देखा रहेगा तो आपको पता रहेगा कि एफ वन जो है lens के बाद दो फोकस होते हैं और दो सेंटर ऑफ कर्वेचर होते हैं। और ये हो गया हमारा एफ टू और ये सी टू। तो अगर हम लोग पढ़ेंगे तो इन्हें incident ray passes through the focus, तो मतलब अगर इंसिडेंट रे फोकस से ऐसा पास हो रहा है, सपोज लाइट ऐसे आई और फोकस से पास हुई कुछ इस तरह से, then refracted ray will be parallel to principal axis. तो जो इसका रिफ्रैक्टेड रे है वो प्रिंसिपल एक्सिस को कैसे पास होगी, पैरेलल, कुछ इस तरह से। तो ये हमारा सेकेंड रूल था। लोगों ने इसका सेकेंड रूल जो था ray diagram को वो देखा। अभी हम लोग रूल थर्ड पढ़ रहे हैं, तो रूल थ्री। अब रूल थ्री क्या है, तो if incident ray passes through optical center, optical center, it will pass without deviating, या फिर हम लोग बोल सकते हैं एक, एक स्ट्रेट लाइन में पास हो जाएगा। तो कैसे होगा, तो हम लोग अभी ड्रॉ करते। तो सबसे पहला तो हम लोग हमारा CONVEXlens बना लेंगे।
फिर यहाँ पे हम लोग क्या बनाएंगे, प्रिंसिपल एक्सिस जो कि बिल्कुल सेंटर में ही होगा इसके, और उसके सेंटर में क्या होगा हमारा ऑप्टिकल सेंटर। ये हमारा एफ वन मतलब फोकस वन, यहाँ सी वन मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर वन, यहाँ एफ टू मतलब फोकस टू और सी टू मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर टू। तो जो हमारा ये थर्ड केस है, if the incident ray passes through optical centre it will pass without, मतलब अगर कोई रे, रे ऑप्टिकल सेंटर से पास होता है तो वहाँ से रिफ्लेक्ट होगी ही नहीं और वो सीधा स्ट्रेट लाइन में निकल जाएगी। तो जैसे कि अगर ये कोई रे है, ऐसा इंसिडेंट होता है ऑप्टिकल सेंटर पे, तो वो यहाँ से इधर उधर कहीं भी रिफ्लेक्ट नहीं होगी और यहाँ सीधे से स्ट्रेट लाइन में निकल जाएगी। तो ये हमारा थर्ड रूल है और यही थर्ड रूल को यूज करके हम लोग जो भी ray diagram बनाएंगे और उसके अलग-अलग पोजीशन चेक करके फिर उसके इमेज के साइज कैसे होंगे उस सब के बारे में अभी पढ़ने वाले हैं। हम लोग ray diagram के बारे में पढ़े, उससे पहले कुछ और बेसिक्स है उस इमेज साइज के बारे में और पोजीशन के बारे में, तो वो हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे lens हमारा ड्रॉ करेंगे। क्या ये हमारा CONVEXlens, ये हमारा हो गया सेंटर पे प्रिंसिपल एक्सिस। तो मतलब कुछ रूल है जो हम लोग फॉलो करते हैं ray diagram के टाइम। जैसे अगर इमेज राइट साइड में बन रहा है तो उसको हम बोलते हैं real image. Image is formed on right side, तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे, रियल इमेज। और अगर वही लेफ्ट साइड में बन रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे virtual image. If image is formed at left side, तो हम लोग किस कौन से साइड की बात करें, lens के साइड की, तो लेफ्ट साइड ऑफ lens, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, वर्चुअल इमेज। और इमेज अगर सीधा बनेगा तो उसको हम लोग बोलते हैं इरेक्ट, और अगर इमेज उल्टा बनता है तो उसको हम लोग बोलेंगे इन्वर्टेड। ये कुछ टर्म है जो कि हम लोग यूज करते हैं ray diagram के टाइम, इन्वर्टेड। और बात करें अगर कोई छोटा इमेज है तो उसमें हम लोग अलग अलग वर्ड यूज करते हैं, जैसे एनलार्ज, पॉइंट, डिमिनिश, तो वो मैं आप लोग को जैसे जैसे पढ़ाऊँगा तो वो बता दूंगा। तो हम लोग हमारा जो आज का मेन टॉपिक है ray diagram, वो अभी स्टार्ट करते हैं। तो ray diagram में जो सबसे प-, फर्स्ट केस में ले रहा हूँ तो उसमें ऑब्जेक्ट जो है, ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी, तो हम लोग ऐसा अज्यूम करते हैं कि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है, इन्फिनिटी का मतलब बहुत दूर है, तो हम लोग उसको कैसे, उसका इमेज कहाँ पे फॉर्म होगा और कैसा होगा वो हम लोग देखते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या बनाएंगे, हमारा CONVEXlens, फिर हम लोग उसके सेंटर में बनाएंगे प्रिंसिपल एक्सिस, और ये हो जाएगा हमारा ऑप्टिकल सेंटर। और मैं तो यहाँ पे रैंडमली ले रहा हूँ, लेकिन आप लोग स्केल से बनाते टाइम 2 सेंटीमीटर या 3 सेंटीमीटर का परफेक्ट गैप लेना, तो आपके डायग्राम अच्छे बनेंगे। ये हमारा हो गया फोकस 1, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर 1, ये फोकस 2 और ये सेंटर ऑफ कर्वेचर 2। तो हमारा सबसे पहला केस क्या है कि ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी है, मतलब ऑब्जेक्ट यहाँ कहीं बहुत दूर है, तो यहाँ से जो भी रे लाइट, रे ऑफ लाइट आएगी वो कैसे आएगी, प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल आएगी, कुछ इस तरह से। और हम लोगों ने रूल पढ़ा था, तो रूल में क्या था कि कोई भी रे ऑफ लाइट अगर पैरेलली इंसिडेंट हो रहा है lens पे तो वो फोकस से पास होगा। तो यहाँ पे भी वही होगा, ये जो रे ऑफ लाइट है ये कैसे इंसिडेंट हो रहा है, पैरेलल इंसिडेंट हो रहा है, तो वो कहाँ से, फोकस से पास होगा, कुछ इस तरह से। ऐसी बहुत सारी रे ऑफ लाइट आएगी, सेम इन दिस वे आएगी और फोकस से पास होगी। सपोज नीचे से भी एक रे ऑफ लाइट आई और यहाँ पे कैसे पैरेलली इंसिडेंट हुए, मतलब ये प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल है। तो हमारा फर्स्ट रूल क्या है कि वो फोकस से पास होगा, ऐसा अगर कोई भी रे ऑफ लाइट आता है तो। तो ये आई और कहाँ से पास हुई, हमारे फोकस से। तो आप लोग देखेंगे जो इसका इमेज बना है वो कहाँ पे बना है, हमारा फोकस पे, एफ टू पे। तो इमेज कैसा बना है और बहुत छोटा इमेज बना है। तो हम लोग देखेंगे सबसे पहले तो position of image, position of image. तो इमेज का पोजीशन कहाँ पे है, एफ टू पे, मतलब फोकस पे। और इमेज का साइज कैसा है, साइज है इसका पॉइंट, मतलब एक पॉइंट के इतना ही इमेज है। और ये कैसा है, तो इसका जो नेचर है, नेचर है इसका रियल एंड इन्वर्टेड। मतलब अगर इसको हम लोग जूम करें तो हम लोग को पता चलेगा जो ये इमेज बना है वो रियल बना है, क्योंकि राइट साइड में बना है। मैंने बताया था आप लोग को कुछ देर पहले कि जो भी इमेज राइट साइड में बनेगी वो रियल होगी, और इन्वर्टेड मतलब ये उल्टा इमेज बना है। तो ये हमारा फर्स्ट रे डायग्राम था, आई होप आपको समझा। तो हम लोगों ने रे डायग्राम का जो फर्स्ट केस था ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी, वो हम लोगों ने किया। अभी हम लोग उसमें क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को थोड़ा और पास लेके आएंगे। तो ऑब्जेक्ट बियॉन्ड टू एफ वन मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर के जस्ट बाद। तो इसमें ऑब्जेक्ट कहाँ होगा, ऑब्जेक्ट बियॉन्ड टू एफ वन। तो सबसे पहले हम लोग हमारा lens बना लेंगे, CONVEXlens. उसके बाद हम लोग बनाएंगे centre of curvature, sorry principal axis. ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस हुआ, ये हो गया ऑप्टिकल सेंटर, यहाँ पे हो गया एफ टू मतलब फोकस, और यहाँ कुछ दूर पे हो जाएगा टू एफ टू मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर, यहाँ हो गया एफ वन मतलब फोकस, और टू एफ वन मतलब सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो हम लोग को जो क्वेश्चन में बोला है, क्या बोला है, ऑब्जेक्ट बियॉन्ड टू एफ वन मतलब टू एफ वन के बाद। मैं वो यहाँ पे बना ले रहा हूँ, टू एफ वन के बाद ऑब्जेक्ट।
तो सपोज ऑब्जेक्ट यहाँ पे ऐसा है, मैं ऑब्जेक्ट का नाम ले रहा हूँ ए और बी, ये हम लोग कंसिडर कर रहे हैं। तो सबसे पहला जो रे ऑफ लाइट है वो कैसा होगा, यहाँ से पैरेलल जाएगा और lens पे इंसिडेंट होगा कुछ इस तरह से। तो हम लोगों ने फर्स्ट रूल में क्या पढ़ा था कि अगर कोई भी ray of light parallel incident होता है lens पे तो वो फोकस से पास होगा। तो ये भी पैरेलल इंसिडेंट हुआ है lens पे, तो ये किससे पास होगा, ये होगा फोकस से पास। अब जो इसका दूसरा रे ऑफ लाइट है वो कहाँ, इसके ऑप्टिकल सेंटर से जाएगा। तो इसका जो रे, अलग दूसरा रे ऑफ लाइट है वो यहाँ से ऑप्टिकल सेंटर पे जाएगा। और हम लोगों ने जो थर्ड रूल पढ़ा था, यहाँ पे हम लोग थर्ड रूल यूज करेंगे क्योंकि ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रहा है। तो ऑप्टिकल सेंटर से अगर कोई भी रे ऑफ लाइट पास होगी तो विदाउट चेंज, मतलब अपना डायरेक्शन चेंज किए बिना सीधे स्ट्रेट लाइन से पास हो जाएगी कुछ इस तरह से। तो वो यहाँ पे ऐसे पास हो गई। तो इमेज कहाँ फॉर्म होता है, इमेज वहीं फॉर्म होता है जहाँ पे मतलब दो रे ऑफ लाइट इंटरसेक्ट होती है। तो यहाँ पे जो रे ऑफ लाइट इंटरसेक्ट हुई तो यहाँ पे इमेज फॉर्म हुई है। और इमेज कैसा बना, उल्टा बना है। तो ये हमारा हो गया ए डैश और ये बी डैश, मतलब ए बी का उल्टा इमेज बना है। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखेंगे position of image, position of image, तो हमारे इमेज का पोजीशन कहाँ पे है, एफ टू और टू एफ टू के बीच में। तो वो क्या हो जाएगा, between, between F two and two F two. तो ये हमारा पोजीशन ऑफ इमेज हो गया। अभी साइज ऑफ इमेज देखेंगे तो दोनों के साइज को अगर आप कंपेयर करोगे तो ऐसा हम लोग को लगेगा कि ऑब्जेक्ट का साइज से इमेज का साइज जो है वो छोटा है। तो साइज क्या होगा, साइज हो जाएगा स्मॉलर, स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट। और इसका अगर हम लोग नेचर देखेंगे तो नेचर, तो ये कौन से राइट साइड में फॉर्म हुई है। तो हम लोगों ने पढ़ा था कि राइट साइड में अगर कोई भी इमेज फॉर्म होता है तो कैसा होगा, रियल इमेज। और अगर लेफ्ट साइड में फॉर्म होगा तो कैसा होगा, वो होगा वर्चुअल इमेज। तो ये राइट साइड में फॉर्म हुआ तो कैसा होगा, रियल होगा। और अगर कोई इमेज सीधा फॉर्म होता है तो वो इरेक्ट इमेज होता है, और कोई उल्टा होता है तो वो होता है इन्वर्टेड। तो ये जो है वो उल्टा इमेज फॉर्म हुआ है ना, ए बी का उल्टा हुआ है, तो ये कैसा हो जाएगा, रियल एंड इन्वर्टेड। तो हम लोग हमारा जो लेक्चर है आज यहीं पे स्टॉप करते हैं, और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे इसके जो और भी केसेस है, तो उसमें हम लोग पढ़ेंगे कि ऑब्जेक्ट अगर हम लोग टू एफ वन पे रखेंगे तो क्या होगा, टू एफ वन और एफ वन के बीच में रखेंगे तो क्या होगा, एफ वन पे रखेंगे तो क्या होगा, फिर एफ वन और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में ऑब्जेक्ट रखेंगे तो क्या होगा। तो ये चार केस हम लोग नेक्स्ट, नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। ये हम लोग ने CONVEXlens के बारे में पढ़ा है। फिर अगले लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे कॉनकेव lens पे क्या होगा, फिर उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग आगे कंटिन्यू करेंगे। और thanks for watching the lecture. और अभी तक हम, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करने की कोशिश करें। धन्यवाद।